दोस्तों हर सफर में कई कहानिया बनती है और हर कहानी में असली मज़ा सफर का ही होता है तो चलो आज का सफर शुरू करते हैं खजियार से डलावजी तक का यह देखो चाय बन रही है अंडा बना यह वरा ख़जांची हाई खजांची मिस्टर सौरव संता प्योर खजांची मितलब रियल खजांची सेकेंडरी खजांची और दिस न्यू ब्लॉगर इन आर टीम मिस्टर हिमांशू इनका चैनल सब्सक्राइब करो नाम क्या चैनल का रहा है यह नाम कुछ नहीं है लेकिन वर्ट त्यारी कर रहे है बना रहे है बनाया नहीं अब कर दो रहा है अजिए अब लेटर रडी है हम भी रडी है बन्लाब ये एक तरीके का क्या कहते है सूट है ये पर फैमिली सूट सॉर्ट ऑफ थिंग ये और ऊपर वुडन की ग्लैडिंग हो रही है हाला कि लो हाइट सीलिंग है पर अच्छा है का भी पढ़िया लग रहा है कहानी चल रही है विलकुल मस्जड और अपनी चल रही है प देस्टिनेशन पर जाने के लिए और देखो क्या मस्स दिख रहे हैं इस बीमड़ी बीमर इस टाइगर बिल्ला इस बिनेली चील इस में उतलब रेड़ वाली पर आ गया हूं देन ग्रीन वाली जार डौविनार हर्या एंड लेटेस्ट लास्ट वन इस लेटेस्ट इसले कहा तो यह होटेल की यहां पर पेमेंट करेंगे और फिर चलते हैं ने डेस्टिनिशन की तरफ होटेल टाइप था वैसे तो मिलब काइंड और रिशॉर्ट के लो यहां अच्छा था मज़ा है यहां पर और अब चलते हैं तो अब हम ड्राउजी के लिए निकल गए हैं यहां से काफी भीड हो गई अभी तो पहले यहां पर काफी कम लोग थे अब भीड जादा हो गई है देखो यहां पर पब्लिक भी आ गई काफी शाली तो अब लिए सिर्टी एं रिटर्न विमा चैजर तो राइडर लोग निकल चुके हैं अभी सुबह बहुत तेज धूप थी यहां पर और अब थोड़ा सा काफी चाया सी हो गई है मुल्व अच्छा लग रहा थोड़ा सा कि अजकी चाया हो गई तो क्या बात क्या बात क्या बात अब खजियार से हम लोग निकल गए हैं डलाओजी के लिए तो डलाओजी चलते हैं और और तरह के नजारे देखते हैं मज़ा आएगा ट्रिप चल रही है दो आगे दो ही अपना होटेल है जाम तो इसने बताया नहीं था आपको इस तरी जाना है कि अज़ा आइस तो आप क्या मज़ा आ रहा है नजारों में जंगल एकदम घंगूर है यहां जानवर भी होंगे अंदर अंदर होंगे जानवर स्वाह handlar है पूरा है फैसे यहां से रस्ता जाता है यहां से रस्ता जाता है शकमास के लिए भी वैसे लकड़ बंडी अवे लकड़ बंडी दो किलो मिट्र है यहां से लकड़ बंडी यहां तो ऐसा चल रहा है जैसे कूलर चल रहा हो नहीं जन्नल का मस्त कूलर कह रहा हूं मैं ओ एसी खुशी के मारे दुमाग सक हिल रखा है वे बालू है यहां बालू बालू की फोटो लगी हुई है एक बालू तो हमारे साथ चल रहा है अब बिल्ला अपना जबर्दस्त मोज ले रहा आज पेट्रोल की लाइट जल गई है लेकिन इसमें मिस्टर सारव आपका डबा बड़ा मस्त लग रहा है पीछे से सज बता रहा हूं मैं ये पाड़ों का जादू है कि कितनी बारी भी आजाओ फिर भी आने का मन करेगा आज बगवान ने हमारी सुन ली है तो बगवान ने प्रोग्राम हमारा सेट कर दिया बारिश तो नहीं हो रही है लेकिन मौसम बहतरीन हो गया है एकदम कोई काम्रा विवर लगा प्राजह देटा काम चाह्यूी थी तंदे सेंव मोटरशाि आई एsel अप्रतों पुपाव लाग। पुपाव लाग। वाइसाब इस भारी मिडिवा आगा उसका कुपाव लाग। अप्रियू सभी गोटा है, अब यूण आप अप्रेश भी खुले में चेक इन करके रहें जुला हुने लेगें कि बार बैठके बाठके रहें फ़े मुडेगी कैसे यहां से होगे दोस्तों आप यहां पर एक वहाँ से एक अजीब सी चीज हो गई हमने होटेल बूत करा दिया है सरकारी होटल और और वहां पर जाकर जब देखा रोप पर हम आरा तो अब हमको वहाँ निकल के जाना पड़ा कि अच्छी होती है और जो होटल बुक रहा है वहां की पार्किंग तो माशालला दी मलब पार्किंग एक बाई की होगी और हमने वहां पांच बाई कुजा दी उपी ती पड़ी होगी पु, भफ्भू मुदा ढो हो जास वासी पार्किंग call कि अच्छी होगी को आपार्किंग कि ऊर्फ मुदाय ब्ल्च ती ती वुशी विफ ब्लच ठवमाय वाए आप अब भाया हमने होटेल पुक कर दिया यह सरकारी वाला प्रणिया नाम तरसकर कि तांजली और इसका रूम हमें पसंदनी आया तो अब दूसरे होटेल में जा रहे हैं और यह सब प्रोग्राम हमारे साथ चलते रहते राइड पर क्योंकि जल्दी आ गए तो कुछ तो करे अब यही हमको एक नया टार्गेट विलाज करने के लिए तो हम उसको कर रहे हैं और पहले आपने देखा ही होगा हमने बाइक कैसे निकाल के घुसाई थी उस पार्किंग में जहां पर एक बाइक नहीं आ सकती हमने छे घुसा दी फिर अब उनको निकाला भी है झाल जान एक पार्किंग विलाज पर खब उनको प्रेखा है आप गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स यह हमारा दूसरा दिन है राइड का और यहां पर चल रहे हैं काफी सारे काम काम दिखा हूं मैं आपको क्या क्या काम चल रहे हैं देखो देखो बीमडबलु की सफाई हो रही है दूसरी बाइक के सफाई हो रही है और उसकी भी सफाई हो रही है भाई सब कहा जा रहे हो तुम चमका के इतनी सारी बाइक बताओ न कहा जा रहे हो घर जाएंगे आप कहा जा रहे हो सच पास भाई आप लोग कहा जा रहे हो आज आप भी सच पास जा रहे हो यह आदम इंटरनेशनल जा रहे हैं इनके पास पासपोर्ट नहीं है लेकिन जाना जाते हैं इंटरनेशनल हो याद निकल जाएंगे तो हम इंटरनेशनल जा रहे हैं सारे मिलके आप पताओ सबसे बढ़िया बाइक कौन सी लग रही है इसके टाइगर लग नहीं लग रही है तो दोस्तो आज अपना दूसरा दिन है और हम निकल गए अभी डलाउजी वाले होटेल से आपने देखी लिया होगा और काफी अच् कोफे इंजॉय के हमने